हेलो नमस्कार प्रैंट, यदि आप भी कोई कार खरीदने का मन बना रहे हीं, तो हुंडाई की सेंट्रों के बारे में एक बार पूरी जानकरिया जान लिजिए यदि आप अपनी घर फेमेली के लिए या अपने प्रसनल यूज के लिए लेना जाते हैं Hyundai की सेंटरों का विकल्प कापी बेतरीने मैं आपको यह नहीं कहूँँआ कि आप Hyundai की सेंटरों को ले लिजे पर यह कहना जरूर चाहूँआ कि आप इसके बारे में पूरा वीडियो देख लिजिए क्या रहेगा इसका mileage, price क्या रहेगी इसमें आपको कौन-कौन से variant देखने के लिए मिलेंगे और इसमें आपको क्या feature और क्या safety feature देखने के लिए मिलेंगे इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको Hyundai Centro के बारे में और कहीं वीडियो नहीं देखना पड़ेगा इसी वीडियो में मैं आपकी main main बाते सारी cover करूँआ तो बिना देरी के चलिए शुरू करते सबसे पहले आपको बताए Centro के variant के बारे में यह आपको पांच variant में उपलब्द रहेगी फर्स्ट रहेगा डेलाइट, सेकंड रहेगा एरा, थर्ड रहेगा मेगना, फॉर्थ रहेगा इस्पोर्ट और फाइब रहेगा एस्टा इस परकार से आपको Hyundai के Centro पांच variant में उपलब्द रहेगी यह सभी की प्राइस अलग-अलग रहेगी, यह आपको अलड़ेडी पता होगा अब जो नई Centro आने वाली है, उस नई Centro में आपको देखने के लिए मिलेगा AMT और Factory Fitted या कई CNG केट का विकल्प भी रखा गया ही बात की जाए Hyundai की Centro के बारे में, इसमें आपको इंजिन देखने के लिए मिलेगा 1086 या कौन 1600 सिस्टी का आपको इसमें पावरफुल इंजिन देखने के लिए मिलेगा माइलेज की बात की जाए, तो Hyundai की Centro आपको 20 किलोमेटर पर डिटर का माइलेज यह देदेगी और यह पेट्रोल में रहेगी, Hyundai Centro इंजिन और माइलेज नई सेंट्रो में 1.1 लिटर का 4 सिलेंडर VS6 पेट्रोल इंजिन लगाया गया है जो 69 PS के पावर और 99 NM का टार्क देता है इस इंजिन के साथ 5-speed manual और AMT gearbox का विकल्प भी रखा गया है इस 5-sitter कार के साथ factory fitted CNG kit का विकल्प केवल मेगना और sport variant में ही देखने के लिए मिलेगा दोस्तों CNG fitted है यह सिर्फ आपको top variant यानि के मेगना और sport variant में ही देखने के लिए मिलेगा CNG का mileage आप देख पाएंगे 30.48 या को 30 km प्रती kg के सबसे इसका mileage रखा गया है अब बात की जाए Hyundai Centro के बारे में कुछ feature की Hyundai Centro में driver airbag इसमें आपको सिर्फ driver airbag ही देखने के लिए मिलेगा ABS और ABD जैसे feature सभी variant में student रहेंगे केवल टोप variant में extra में passenger airbag भी दिया गया ही इसके अलावा 7 inch का touch screen, entertainment system, rear parking camera, sensor और rear anti-vent जैसे system भी सामिले अब बात की जाए Hyundai Centro के बारे में color option की तो ये आपको 6 color option में मिल जाएगी dust, green, red, silver, blue और white ये इस परकार से आपको 6 color option में मिल जाएगी अब बात की जाए price के बारे में इस 5 sitter car की कीमत 4,08,000 रुपई से सुरू होती है जो जाती है 5,08,000 रुपई तक यानि कि top variant आपको 5,08,000 रुपई में मिल जाएगा मैं normal variant की बात की जाए तो 4,08,000 में मिलेगा तो friend Hyundai Centro के बारे में आपके क्या ख्याले आप अपनी महतुपन राइक कमेंट सेशन में लिखिएगा और इसके अलाओ कुछ पूछना हो तो वो भी आप कमेंट सेशन में लिखिएगा Thanks for watching मिलते नेक्स टोडियो में तब तक के लिए इजाद चाहता हूँ Bye Bye